आजम सिंस और फोर का यूज सिखेंगे प्रेपोजिशन की एक पाट है तो स्टार्ट करते हैं सिंस और फोर से जो सिंस का यूज होता है और फोर को जो सिंस का यूज होता है आपको रखना है सिंस का यूज होता है कलेंडर में आने वाली सभी तिधी का सभी डेट का लाइक कलेंडर के इंदर कहके चीछ होती है डेट, डेट, मन्थ, येर अगर कहीं दिया हुआ स्पेसिफिक डेट, मंडे, तुजडे, संडे, कुछ भी दिया है तो आप उससे पहले यूज़ करेंगे अगर स्पेसिफिक डेट दिया हुए है जनवरी, फर्वरी, दिसंबर, अगर इन में से कुछ भी दिया हुआ है तो आप स्पेसिफिक यूज़ करेंगे येर 2005, 2009, 2010 कोई भी स्पेसिफिक येर दिया है तो सबहले आप सिंस का यूज़ करेंगे जैसे कि आपने देखाऊगा कुछ ब्रेंडेट चीज़े होती है या कोई बुनादी शोब हो गई वुडलेट कोई भी फ्रेंड का आप लेते तो उसके आगे आप लिखावा देखेंगे लिखेंगे से सिंस 1972 तो यह एक पॉइंट ऑफ ताइम है सिंस निटीन से लेके आजfel 2019 तक यानि कि आज तक उस समय से लेके आज तक इस पॉइंट ओफ टाइम से लेके धोजार उन्दिस तक तो ऐसी जगह पे हम सिंस कर स्नवाल करते हैं अब सिंस कर उसम करते हैं टाइम के लिए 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 तो आपे मैंने में वेंशन किया हुआ है गलोब में अगर कोई निश्चित समय दिया हुआ है 7 a.m. 8 p.m. कुछ भी दिया हुआ है अगर exact time तो वहाँ पे आप यूज करेंगे सिंस stage of life कोई life के stage दी हुए है जैसे कि I was playing chess since childhood मैं बच्पन से chess कहलता था ठीक है adults and young and stuff part of each day एक दिन के part करते हैं अगर हम तो उसके जो हिस्से कह रहाते हैं हापे भी हम सिंस का यूज करते हैं जैसे कि morning I am playing since morning मैं सुभर से खेल रहा हूं ठीक है noon last night इन सभी के साथ भी हम सिंस का यूज करते हैं अब बस तक है 4 यहां सभी हम सिंस का यूज करते हैं सिंस का एक यूज हो रहा है festival यानि कि कोई भी अगर occasion आ जाता है कलेंडर केंदर को ओकेशन ओकेशन होंगे जैसे कि holy दिवाली इद जशेरा एक्स्टर तो कोई भी अगर करने के लिए हम लेते हैं दोनों का एक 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 सिंस का और एक फोर का जिससे कि यह बहुत ही कियर हो जाएगा देखते हैं कि कुछ अगर मैंने बोला कि मैं दो घंटे से खेल रहा हूं तो वह कोई से भी धूहिंटे हो सकते हैं और नों पर मैं ताइम आपके में पता नहीं कि वो कुंचा समय है simply तो मैंने आप एक example लिया मैं दो घंटे से पढ़ा रहा हूं ठीक है इसके English मैंने आपके लिखी हुई है I have been teaching dash two hours और since के अगर बात करते हैं तो point of time इक निश्चित समय दिया होता है हमेशा उसको हम बहुते हैं since जैसे कि आपने कुछ branded जो चीजे होते हैं उनके आगे हमें से लिखा हुआ देखा हुआ होगा since 1972 जैसे कि रिवोग वुड्लेंड since 1972 1952 कुछ भी हो सकता है ठीक है यह होता है निश्चित समय यानि कि point of time एक बिंदू दिया हुआ है एक starting point दिया हुआ है यानि कि वुड्लेंड जो है वुड्लेंड 1902 तक से लेगे आज तक 2019 तक माई ने में यहां से start हुआ और 2019 तक आगे है अब मैंने आप एक example मैं दो बज़े से पढ़ा रहा हूँ मैं दो बज़े से पढ़ा रहा हूँ इसको मैं इंग्लीश में translate किया I have been teaching डेश टू कोग लोग तो अगर आप simply आप पूछा जाए कि इसमें क्या आएगा और इसमें क्या आएगा अभी मैंने पिससे पहले समझाया थे कि कहीं पर निश्चित टाइम गिया हुआ है तो आप क्या आप रहोगे और यहां पर निश्चित साइट टाइम दिया है तो यहां क्या आएगा आप नीचे कमेंटर की भी बता सकते हैं बढ़ उससे पहले ना भर भी देचा उसको है यहां के रिपर हम बात करते हैं मैं दो बहंटे से पढ़ा रहा हूँ उसका हमें बतागी तो मिलते आप से नेक्स्ट वीडियो में तिल ये डाइंट टेक केर थैंक यू